तो देख सकते हो आप लोग बारिश के कारण आजकल पहाड़ों में जो ये सब्जी साग सब्जी है तो इसके पौधे भी काफ़ी बड़े बड़े होने शुरू हो गए हैं। क्योंकि आजकल चल रहा है बारिश वाला सीज़न और घर के अगल बगल गलियों में काफ़ी ज़्यादा कीड़े मकोड़े हो जाते हैं और वो आ जाते हैं डायरेक्टली घर की चौक पे। तो यहाँ पे इस खेत में देखो पूरा बाजरा बो रखा था, तो जंगली जानवर ने पूरा बर्बाद कर लिया है। जो जंगली जानवर जड़ों होता है तो उसने पूरा खेत को ये देखो पूरा नुकसान कर लिया है, इतना बड़ा बड़ा था। तो हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग दोस्तों, वेलकम, स्वागत है आप सभी का मेरे एक और न्यू ब्लॉग में। और दोस्तों आज के मौसम की बात करूँ तो आज का मौसम भी कुछ इस प्रकार से हो रखा है। गांव घर का चारों ओर बादल लगे हुए हैं और चारों ओर पूरी कोहरा कोहरा लगा हुआ धुंध लगी हुई है और हल्की वाली हवा भी चल रही है। और आजकल पहाड़ों में चारों ओर आप लोगों को हरियाली हरियाली दिखाई दे रही है और हल्की वाली बारिश भी लगी हुई है। तो सबसे पहले मैं अपना इंट्रो दे देता हूँ। तो कैसे हो आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, जहाँ भी होंगे अपने अपने काम में व्यस्त होंगे। मेरा नाम है Deepak Kandari फ्रॉम rudraprayag अगस्त मुनि केदार घाटी के खूबसूरत से गांव खालियो गांव से बिलोंग करता हूं। बाकी दोस्तों आज के ब्लॉग की शुरुआत भी हो रही है अपने गांव घर से और uttarakhand केदार घाटी के इन खूबसूरत से हरे भरे पहाड़ों से। तो दोस्तों देखते हैं अभी क्या काम है। तो अभी देख सकते हैं आप लोग मेरी आंखों में चश्मे लगा रखे आज भी, क्योंकि आंख में काफ़ी ज़्यादा दर्द हो रहा है तो इस वजह से मैंने चश्मे लगा रखे हैं। तो चलिए करते हैं आज के ब्लॉग की शुरुआत भी, देखते हैं घर में क्या-क्या काम होता है। और कल मैं शाम को रात को घर पहुंच गया था। कल मार्केट में भी लेट हो गया था, भाई लोगों के साथ रह के लेट हो गई थी, तो मैं कल रात को घर पहुंच गया था। तो कल वाला ब्लॉग में मैंने आप लोगों को दिखाया नहीं था, तो कल मैं रात को घर पहुंच गया था तो ब्लॉग मैंने शूट नहीं किया था। बाकी अभी सीधा शूट कर रहा हूँ और अभी टाइम हो गया है नौ बज गया है। तो आज के ब्लॉग की शुरुआत मैं नौ बजे से कर रहा हूँ। तो चलिए करते हैं शुरुआत, देखते हैं आज क्या क्या काम होता है घर में। तो चलिए। तो घर के आगे पे देख सकते हो दोस्तों आप लोग, चारों ओर फूल ही फूल हो रखे हैं, इस साइड भी फूल और इस साइड भी फूल। और घर के नीचे इस खेत में मामी लोगों के लगा रखे हैं अरबी पिनालू। तो इस अरबी के पौधे भी काफ़ी बड़े बड़े हो गए हैं। तो आजकल पहाड़ों में चारों ओर हरा भरा हो रखा है। और इस साइड देख सकते हो आप लोग, हमारे लगा रखे थे राजमा के पौधे, राजमा बो रखी थी हमारी, राजमा हो गया, करेले हो गए, तो ये भी काफ़ी बड़े बड़े हो गए हैं। और यहाँ पे मिर्ची के पौधे लगा रखे हैं और ककड़ी के पौधे हैं, टमाटर के पौधे हैं, तो ये भी काफ़ी बड़े बड़े हो गए हैं। तो देख सकते हो आप लोग बारिश के कारण आजकल पहाड़ों में जो ये सब्जी साग सब्जी है तो इसके पौधे भी काफ़ी बड़े बड़े होने शुरू हो गए हैं। तो दो चार दिन मैं मार्केट में रहा, तो उसके बाद अब घर आ रहा हूँ। तो अब जाके ब्लॉग शूट कर रहा हूँ एक दो दिन के बाद। तो बारिश हो रही थी पहाड़ों में आजकल, तो यहाँ देख सकते हो आप लोग पहाड़ों में साग सब्जियों के पौधे भी काफ़ी बड़े बड़े होने शुरू हो गए हैं। तो अभी दोस्तों मैं डालूंगा घर के अगल बगल गलियों में ब्लीचिंग पाउडर। तो ब्लीचिंग पाउडर मैं इसलिए डालूंगा क्योंकि आजकल चल रहा है बारिश वाला सीज़न और घर के अगल बगल गलियों में काफ़ी ज़्यादा कीड़े मकोड़े हो जाते हैं और वो आ जाते हैं डायरेक्टली घर की चौक पे। तो इस वजह से मैं ब्लीचिंग पाउडर लाया था कल मार्केट से। तो ये देख सकते हो आप लोग, ये है ब्लीचिंग पाउडर, कल मैं इसको लाया था मार्केट से। तो अभी डालूंगा मैं इस साइड गलियों में ब्लीचिंग पाउडर और इस साइड में, ताकि जो कीड़े मकोड़े हैं वो घर की चौक पे ना आए और इसकी स्मेल से ज़्यादा कीड़े मकोड़े भी नहीं आते हैं और मर जाते हैं। तो चलिए फटाफट से मैं इसको डाल देता हूँ इस साइड गलियों में। तो चलिए, तो अभी मैंने ब्लीचिंग पाउडर डाल दिया है, यहाँ आगे इस साइड हो गया और इस साइड हो गया और यहाँ गलियों में हो गया और बाथरूम के पीछे भी ब्लीचिंग पाउडर डाल दिया है। तो अब जाके थोड़ा कीड़े मकोड़ों का डर कम रहेगा, कीड़े मकोड़े चौक पे नहीं आ पाएंगे अब, क्योंकि इसकी स्मेल जो होती है ना वो कीड़े मकोड़े इससे मर जाते हैं जल्दी। तो अब जाके थोड़ा कीड़े मकोड़ों का डर कम रहेगा। तो अभी दोस्तों शाम के पाँच बजने वाली है और अभी मैं आ गया हूँ अपनी गौशाला पे। और अभी का मौसम की बात करूँ तो ये देख सकते हो आप लोग सामने स्क्रीन पे चारों ओर धुंध लगी हुई है, कोहरा लगा हुआ और इस वजह से कोई भी व्यू दिखाई नहीं दे रहा है। और सामने यहाँ पे हमारे गांव का कार्तिक स्वामी का मंदिर है, तो यहाँ पे चल रहे हैं मंदिर में हमारे गांव की लेडीज़ों द्वारा खूबसूरत से कीर्तन, क्योंकि आजकल श्रावण माह चल रहा है तो हर जगह की लेडीज़ें लगी हुई हैं मंदिरों में कीर्तन करने पे। और यहाँ पे हमारे खेत में हमारे बोर खेत है मक्का मूंगरी, तो ये भी काफ़ी बड़े बड़े पौधे हो चुके हैं। तो इस साइड भी देख सकते हो काफ़ी बड़े बड़े हो गए हैं, तो धीरे धीरे ये भी खाने लायक हो जाएंगे। और इस साइड ले चलो तो इस साइड हमारी बाजरे की खेती है, ये देख सकते हो आप लोग बाजरे के पौधे। तो यहाँ पे इस खेत में देखो पूरा बाजरा बो रखा था, तो जंगली जानवर ने पूरा बर्बाद कर लिया है। जो जंगली जानवर जड़ों होता है तो उसने पूरा खेत को ये देखो पूरा नुकसान कर लिया है। इतना बड़ा बड़ा था तो पूरा खा लिया है उसने। जो जंगली जानवर जड़ों होता है उसने पूरा खेत साफ कर लिया है। तो पहाड़ों में इसी चीज़ का डर रहता है, मेहनत करो और लास्ट में जंगली जानवर पूरी मेहनत पे पानी फेर लेते हैं। तो ये देख सकते हो आप लोग मेरे पीछे पूरा नुकसान कर लिया है उसने।
पूरा आगे से यहाँ तक पूरा खा लिया उसने, इतना बड़ा बड़ा बाजरा था, इतना बड़े बड़े पौधे थे, तो पूरे उसने साफ कर लिए हैं। तो क्या ही बोल सकते हैं ना। तो पहाड़ों में इसी चीज़ का डर रहता है, मेहनत करो और लास्ट टाइम पे मेहनत को पूरी पानी फेर लेते हैं जंगली जानवर। तो क्या बोल सकते हैं आप लोग। तो अभी दोस्तों मुझे काम ये मिला है कि माँ ने कहा खेत से घास काट के लिया, और माँ है दूसरे खेत में, तो माँ भी वहाँ पे घास काट रही है। और माँ ने कहा कि गौशाला के ऊपर पे खेत है, तो वहाँ से घास काट के लिया। तो ये देख सकते हो आप लोग, ये है खेत, और जो घास मुझे काटना है ये देख सकते हो, यहाँ से पूरा ये घास काटना है जो ये दीवार पे हो रखा है। तो इस दीवार को हमारे यहाँ बोलते हैं भेड़ा। तो इस भेड़े का पूरा घास मुझे काटना है। तो मैं ब्लॉग के लिए ये घास नहीं काट रहा हूँ, वैसे मैं काटता रहता हूँ। तो मैंने सोचा घास काट ही रहा हूँ, साथ में ब्लॉग भी बना दिया जाए। बाकी आप लोग मेरे आंखों में चश्मे देख रहे होंगे, क्योंकि आप लोग बोले होंगे कि चश्मे लगा के घास काटा जा रहा है, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि मेरे आंखों में काफ़ी ज़्यादा दर्द हो रहा है, तो इस वजह से मेरा कंटिन्यू चश्मे लगा रखे हैं। तो अभी मुझे ये घास काटना है फटाफट से, ये वहाँ से लेकर यहाँ तक। तो फटाफट से मैं घास काट लेता हूँ, क्योंकि अंधेरा भी होने ही वाला है। बाकी अभी दोस्तों पूरा घास मैंने काट लिया है, ये देख सकते हो आप लोग, यहाँ से लेकर पूरा उधर तक और इस साइड। तो मैंने घास काट के बांध लिया है और यहाँ पे रख लिया है। तो अब चलता हूँ मैं फटाफट से गौशाला, क्योंकि बारिश भी आ रही है। ये देख सकते हो आप लोग, पूरा भीग गया है और अंधेरा भी होने ही वाला है। तो चलिए फटाफट से ले चलता हूँ इसको गौशाला। तो अभी मैंने घास को यहाँ पे रख दिया है गौशाला पे, और अंधेरा भी होने ही वाला है। और आप लोगों को ये चीची की आवाज़ सुनाई दे रही होगी, ये देखो। तो इनको हमारे यहाँ बोलते हैं निनियारे। जैसे ही अंधेरा होने को होता है ये चीची करते रहते हैं। तो चलिए आज का ब्लॉग भी ज़्यादा लंबा नहीं रखते हैं, यहीं पे समाप्त करते हैं। आई होप आप लोगों को आज का मेरे ये छोटा सा ब्लॉग पसंद आए। अगर आप लोगों को मेरा ये ब्लॉग पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर करें, एंड चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि मैं आप लोगों तक अच्छी अच्छी वीडियो पहुंचाता रहूं। तो चलिए मिलता आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय देवभूमि uttarakhand, जय बाबा केदार, bye bye, tata, take care.